तो इस फिल्म की शुरुआत में हम एक पादरी को चर्च में एक बच्चे के साथ देखते हैं, जिस बच्चे की बॉडी पर एक अजीब सा निशान होता है और यहाँ पर पादरी असल में उस बच्चे का सेक्रीफाइस करने वाला था। वो जैसे ही एक चाकू से बच्चे को मारने ही जाता है कि तभी वहाँ पर पुलिस आ जाती है, जो कि पादरी को ऐसा करने से मना करती है। तो फिर इस पर पादरी उन पुलिस वालों से कहता है कि तुम लोग कभी नहीं समझोगे कि ये कितना जरूरी है। और फिर वो दोबारा उस बच्चे को मारने के लिए बढ़ता है, जिसे देखकर पुलिस वाले उसे गोलियों से भून डालते हैं और यहाँ उस पादरी की मौत हो जाती है, जिसके साथ ही ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। अब अगले सीन में हमें इसी घटना के 30 साल बाद का समय दिखाया जाता है, जहां पर हम देखते हैं कि एक monastery में मरेक नाम का आदमी आया हुआ था। अब दरअसल मरेक एक प्रीस्ट होने के साथ साथ एग्जॉर्सिस्ट भी था, जिस वजह से उसे यहाँ एक लड़की के एग्जॉर्सिज्म में शामिल होने के लिए बुलाया गया था। monastery में मरेक का स्वागत यहाँ के हेड फादर अंद्रेज करते हैं, जो कि मरेक से बताते हैं कि लोगों के लिए ये जगह एक हॉस्पिटल की तरह है, जहाँ ऐसे लोगों का इलाज किया जाता है जिनके अंदर सेटन का वास होता है। अब यहाँ के नियमों के मुताबिक मरेक के सामान की तलाशी ली जाती है, जिसे एक डेविड नाम का आदमी कर रहा होता है, जिसमें उसे कुछ सिगरेट्स के अलावा और कुछ गलत चीज नहीं मिलती है। हालांकि उन सिगरेट्स को भी फादर अपने पास रख लेते हैं। अब मरेक को एक कमरा दिया जाता है जो कि दिखने में काफी गंदा होता है, हालांकि इससे उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है और वो सबसे पहले अपने कपड़े को बदलकर प्रीस्ट वाले कपड़ों को पहन लेता है, जिसके बाद वो अपना सूटकेस खोलता है तो उसके नीचे की तरफ उसने एक गन और एक पेपर कटिंग चिपका रखी थी, जिस पेपर कटिंग में आठ लड़कियों के गायब होने की एक खबर छपी हुई थी। दरअसल मरेक असल में एक पुलिस वाला था जो कि इन आठ गुमशुदा हो चुकी लड़कियों का पता लगाने के लिए यहाँ आया हुआ था, क्योंकि पुलिस को इस monastery के खिलाफ किसी अनजान ने टिप दी थी कि उन लड़कियों के गायब होने के पीछे इस चर्च का हाथ है। अब मरेक सभी प्रीस्ट के साथ एक सभा में जाता है, जिसके बाद वो सभी साथ में मिलकर खाना खाते हैं, जिस खाने को खाते समय मरेक को एक गंध आ रही थी और उसे ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि वो सड़ा हुआ मीट खा रहा हो। हालांकि वो जब बाकी सभी को देखता है तो वो सभी आराम से अपना खाना खा रहे होते हैं, इसीलिए किसी तरह से मरेक भी अपना खाना चुपचाप खा लेता है। जिसके बाद अगले दिन फादर अंद्रेज और मरेक बाकी सभी प्रीस्ट को इकट्ठा कर कर बताते हैं कि वो सभी मिलकर एक लड़की का एग्जॉर्सिज्म करने वाले हैं, जिसमें वो लोग उसके अंदर के सेटन को बाहर निकालने की कोशिश करेंगे। इसके बाद उस लड़की को एक बेड के साथ बांध दिया जाता है और फादर अंद्रेज इस रिचुअल को करने लगते हैं, जिनके प्रेयर बोलते ही वो लड़की अजीब तरह से हिलने लगती है और साथ ही वो बेड भी काफी तेजी से हिल रहा होता है जिसमें वो लड़की बंधी हुई थी। तभी अचानक से जो क्रॉस लेकर फादर प्रेयर्स और मंत्र वगैरह बोल रहे होते हैं उसमें आग लग जाती है, जिसके बाद ये रिचुअल कंप्लीट हो जाता है। जिसके बाद मरेक अपने रूम में आता है, जहां मुंह धोते वक्त उसे शीशे में कुछ दिखाई देता है, जिसको छूते ही वो शीशा पूरी तरह से चिटक जाता है और ये देखकर मरेक काफी ज्यादा घबरा जाता है। इसके बाद रात के समय मैरिक चुपके से फादर अंद्रेस के ऑफिस में दाखिल होता है, जहां पर किसी का भी जाना मना था।
यहाँ मैरिक को उन सभी लड़कियों की वीडियो टेप्स मिलती हैं जिनका एग्जॉर्जिज्म अब तक किया गया था। इसीलिए मैरिक उस जगह जाता है जहाँ पर उस लड़की का एग्जॉर्जिज्म कुछ देर पहले किया गया था, जहाँ बेड के नीचे मैरिक को एक इंजेक्शन मिलता है जिससे कि वो समझ जाता है कि उस लड़की को किसी तरह का ड्रग दिया गया था। साथ ही मैरिक को बेड के पास से कारपेट हटाने पर एक पत्थर मिलता है जिस पर खड़े होकर उस पर प्रेस करने पर बेड जोर जोर से हिलने लगता है। और साथ ही जब मैरिक उस क्रॉस को देखता है तो उसके पीछे की तरफ एक बटन होता है जिसे दबाने पर उसमें आग लग जाती है। अब ये सब देखकर मैरिक पूरी तरह से समझ चुका था कि ये लोग जो कुछ भी करते हैं वो सब एक तरह का ढोंग है। अब अगले दिन फादर अंद्रेज मैरिक को प्रार्थना करवाने के लिए कहते हैं, जहां पर जब मैरिक एक लाइन से ज्यादा नहीं बोल पाता तो वो उस पर काफी ज्यादा नाराज होते हैं और इस प्रार्थना को वो अपने असिस्टेंट फादर प्योत्रिक से पूरा करवाने के लिए कहते हैं। जिसके बाद एक बार फिर से जब मैरिक खाना खाने के लिए बैठता है तो उसे वो खाना अच्छा नहीं लग रहा होता है और साथ ही उसे काफी वॉमिटिंग भी होती है। मतलब कि यहाँ आने के बाद से ही मैरिक की हालत धीरे धीरे खराब होती जा रही थी, जिस वजह से वो अब यहाँ से किसी भी कीमत पर बाहर निकलना चाहता था। इसीलिए वो गन को निकालकर अपने पास रख लेता है और वो गुमशुदा लड़कियों वाले न्यूज़पेपर की कटिंग को भी जला देता है। फिर वो सीधा monastery के मेन दरवाजे तक पहुंचता है जो कि लॉक होता है, क्योंकि वो किसी भी कीमत पर बिना किसी को पता लगे यहाँ से निकलना चाहता था। तभी वो अचानक खिड़की से बाहर कुछ लोगों को किसी को दफनाते हुए देखता है और उसके पूछने पर उसे पता चलता है कि वो उसी लड़की की लाश को दफना रहे हैं जिसका कल एग्जॉर्जिज्म किया गया था। जो जानकर मैरिक सोचने पर मजबूर हो जाता है कि आखिर वो लड़की मर कैसे सकती है, क्योंकि कल उसके सामने वो लड़की जिंदा थी। इसीलिए वो फिर से उसके कमरे में जाता है। वहां पहुंचते ही मैरिक को वहां पर काफी सारा खून गिरा हुआ दिखता है कि तभी उसके पीछे से उसे एक अनजान आदमी की आवाज आती है जो कि उसे कन्फेशन रूम में आने के लिए कहता है। और जब मैरिक उस कन्फेशन रूम में पहुंचता है तो उसे वहां पर प्योत्रेक मिलता है, जो कि मैरिक से बताता है कि उसे पता है कि वो यहाँ किस चीज की छानबीन कर रहा है, लेकिन यहाँ पर उसे संभल कर रहने की जरूरत है क्योंकि ये लोग उस पर नजर बनाए हुए हैं। अब प्योत्रिक मैरिक से बताता है कि जब उसे यहाँ पर लाया गया था तब वो भी यहाँ से निकलना चाहता था और जब एक दिन उसने यहाँ से भागने की कोशिश की तो वो पकड़ा गया, जिसके बाद इन्होंने कई तरह से उसे टॉर्चर किया और उसे अब ना चाहते हुए भी यहाँ रहना पड़ रहा है। अब प्योत्रिक की इन बातों को सुनकर मैरिक को उस पर विश्वास हो जाता है और वो उसे सब बता देता है कि वो एक पुलिस वाला है जो यहाँ पर उन आठ गुमशुदा लड़कियों की तलाश करने के लिए आया था। यहाँ मैरिक प्योत्रिक से उस नकली एग्जॉर्जिज्म को करने का कारण पूछता है, जिस पर प्योत्रिक उसे बताता है कि वो एग्जॉर्जिज्म सिर्फ दिखावे के लिए है ताकि चर्च को फंडिंग मिलती रहे। अब जाते जाते प्योत्रिक मैरिक को संभल कर रहने के लिए कहता है क्योंकि उसका मानना था कि मैरिक यहाँ पर इत्तेफाक से नहीं आया गया, बल्कि उसे शायद जानबूझकर यहाँ पर बुलवाया गया है। इसके बाद मैरिक जल्दी से अपने कमरे में जाता है जहाँ वो चेक करता है कि कहीं उसकी जासूसी तो नहीं की जा रही। इसीलिए वो कमरे की अलमारी को भी खसका कर देखता है तो उसके पीछे एक दीवार में होल बना हुआ था और उस होल में से अजीब सा चिपचिपा और काले रंग का लिक्विड बाहर निकल रहा था, जिसके अंदर मैरिक जब हिम्मत कर कर हाथ डालता है तो उसमें से उसे कुछ मिलता है, जिसे जब वो निकाल कर देखता है तो वो एक इंसानी आंख होती है, जिसे देखते ही मैरिक बुरी तरह से डर जाता है। इसके बाद वो उस जगह को खोद कर उस एग्जॉर्सिज्म वाली लड़की के ताबूत को बाहर निकालता है और जब वो उस ताबूत को खोलता है तो वो देखता है कि वो ताबूत एकदम खाली है। अब इससे पहले मैरिक कुछ समझ पाता कि कोई पीछे से आकर उसे बेहोश कर देता है और जब मैरिक को होश आता है तो वो अपने आप को बेड से बंधा हुआ पाता है, जिसके सामने डेविड बैठा होता है कि तभी वहां पर फादर अंद्रेज उस सड़े हुए मांस के चार बाउल लेकर आते हैं, जिसे मैरिक को सजा के तौर पर जबरदस्ती खिलाया जाता है। और जब वो नहीं खाता है तो डेविड उसे इतनी बुरी तरह से मारता है कि वो फिर से बेहोश हो जाता है, जिसे जब शाम को वापस से होश आता है तो वो चुपचाप अपनी रस्सियों को खोलकर वहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी डेविड की आंख खुल जाती है जो कि उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है कि तभी मैरिक के हाथ उसकी गन लग जाती है और वो उसे शूट कर कर डेविड को मार डालता है। अब वो किसी भी तरह से यहाँ से बाहर निकलना चाहता था, इसीलिए भागते हुए एक अंधेरी जगह पर पहुंचता है जहां उसे उन्हीं सात लड़कियों की लाशें टंगी हुई मिलती हैं, जिनके बारे में न्यूज़पेपर में लिखा था और साथ ही इन लड़कियों के बॉडी पार्ट्स को भी काटा गया था, जो देखकर मैरिक को ये समझने में बिल्कुल भी देर नहीं लगती कि जिस खराब मांस को वो अब तक खाता आ रहा था वो असल में इन्हीं लड़कियों का था, जो कि सिर्फ उसे ही खिलाया जा रहा था। इसी बीच वहां पर प्योत्रिक आता है जो कि मैरिक को अपने साथ कुछ दिखाने के लिए ले जाता है। यहाँ वो उसे एक हजार साल पुरानी किताब दिखाता है जिसके मुताबिक 800 साल में एक बार अमावस्या की रात में एक बच्चे का जन्म होगा और अगर उसे उसी वक्त सही मंत्रों के उच्चारण और एक खंजर की मदद से मार दिया गया तो इस धरती पर सेटन खुद आएगा, जो कि धरती पर न्यू वर्ल्ड ऑर्डर को लागू करेगा, मतलब कि वो अपने हिसाब से एक नई दुनिया बसाएगा। और अगर ऐसा ना हो सका तो फिर सात पापी लड़कियों को एक साथ सेक्रीफाइस करना होगा और साथ ही एक निर्दोष लड़की के खून को पीने के बाद ही सेटन उस बच्चे के शरीर के अंदर खुद ब खुद दाखिल हो जाएंगे। अब उसी किताब के निशान को देखकर मैरिक बताता है कि बिल्कुल वैसा ही निशान उसके भी शरीर पर मौजूद है, जो कि मूवी की शुरुआत में दिखाए गए बच्चे के शरीर पर भी था। इसीलिए इस किताब और निशान से साफ समझ आता है कि वो बच्चा असल में कोई और नहीं बल्कि मैरिक ही था, जिसे यहाँ के प्रीस्ट ने इस रिचुअल को पूरा करने के लिए बड़े ऑफिसर्स को पैसे खिलाकर यहाँ पर बुलवाया था, क्योंकि उनकी पहुंच काफी ऊपर तक थी। अब ये सब जानकर मैरिक किसी भी कीमत पर यहाँ से बाहर निकलना चाहता था, इसीलिए पियोत्रेक उसे एक सुरंग के रास्ते से ले जाने लगता है, जहां मैरिक को आगे जाने पर कुछ लोग बहुत ही बुरी तरह से मारते हैं और यहाँ पर रिवील होता है कि प्योत्रेक असल में अभी तक उसके साथ होने का ड्रामा कर रहा था, लेकिन वो चर्च का वफादार था। अब मैरिक को एक जगह बांध दिया जाता है जहां पर उसी एग्जॉर्सिज्म वाली लड़की को लाया जाता है जो कि अभी भी जिंदा थी। अब उस लड़की के गले को काट कर उसके खून को एक कटोरे में इकट्ठा किया जाता है, जिसके बाद सभी उसे बारी बारी से पीते हैं और फिर कुछ मंत्रों को बोला जाता है, मगर वो नर्क का सेटन यहाँ पर नहीं आता, जिस बात पर सभी सोचते हैं कि उनसे रिचुअल के दौरान कहीं ना कहीं जरूर गलती हुई है। अब प्योत्रेक अपने हाथों से मैरिक को मरवा कर उसे कुएं में फिंकवा देता है। फिर सभी अपने अपने कमरे में चले जाते हैं, जिस दौरान मौका पाकर प्योत्रेक फादर अंद्रेज को भी जान से मार डालता है, क्योंकि उनके बाद अब वही monastery का हेड होगा, इसीलिए उसने ऐसा किया।
अब अगली सुबह जब सभी फादर अंद्रेस की लाश के पास प्रार्थना कर रहे थे, जिन्हें पियोत्रेक लीड कर रहा था, क्योंकि सभी को लग रहा था कि फादर अपनी मौत मरे हैं, कि तभी हम देखते हैं कि मैरिक अभी भी जिंदा था, जो कि अचानक से सच में एक सेटन में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और उसके आते ही पियोत्रेक प्रेयर करते हुए हवा में उठकर गायब हो जाता है और बाकी सभी लोग स्टैचू बनकर उल्टे क्रॉस की तरह आसमान में उल्टा लटके हुए थे। साथ ही आसमान में एक बहुत ही बड़ा होल हो जाता है, जिससे हम समझ पाते हैं कि सेटन ने आते ही नर्क का दरवाजा खोल दिया है, जिस वजह से ये पृथ्वी पूरी तरह से नष्ट हो जाएगी और इस पर फिर से सेटन का राज होगा। मतलब कि इन प्रीस्ट का रिचुअल सही था, बस उन्होंने ही जल्दबाजी कर दी थी। हालांकि तब भी रिजल्ट यही होता, क्योंकि लोग सोचते हैं वो सेटन की भक्ति कर कर उसे खुश रखेंगे, लेकिन सेटन सिर्फ अपने बारे में सोचता है और वो किसी को भी नहीं बख्शता, जैसा कि इस मूवी के एंड में हुआ, जिसके साथ ही ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये था हिंदी explanation hell hole movie का। और दोस्तों अगर आपका मूवी के रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को explanation पसंद आया हो, और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस करें ऐसी और भी वीडियोस पाने के लिए।